हेई गाईस दिस देशी रोग और आजके इस वीडियो में हम ओलेट डिस्पले को यूज करना सिखेंगे एंड देखेंगे कि कैसे हम इसमें अलग-अलगता से टेक्स्ट को सो कर सकते हैं सो वीडियो को शुरू करते हुए सबसे पहले हम देखते हैं अलग-अलग तरह के ओलेट डिस्पले को यानि कि इसका हाइट पहले वाले का डबल है अब यहां पर यह दोनों ही डिस्पले आय टूसी ओलेट डिस्पले है यानि कि हमारे आड्यूनों को i2C कम्मुनिकेशन प्रोटोकॉल का यूज करके इनसे कम्मुनिकेट करना पड़ेगा लेकिन आपको मार्केट में SPI OLED को मिल जाएगा बट क्योंकि मेरे पास यह i2c वाला सेट अवेलेबल है तो आज मैं इन्हें यूज करना सिखाऊंगा एंड अगर मैं in future SPI वाला मोडल पर्चेस करता हूँ तो मैं उनके लिए अलग से वीडियो बना दूँगा अब हम कुछ और बेसिक चीजों को जानते हुए आगे बढ़ते हैं जैसे की ओलेट का मतलब और्गानिक लाइट एमिटिंग डायोड होता है एंड इस डिस्प्ले को किसी भी तरह के बैक यह हो गया होगा एंड अब हम देखते हैं कि इसे आडियोनो के साथ कनेक्ट करे सकते हैं जैसे कि यह दोनों डिस्प्ले 5 वोड लॉजिक को सपोर्ट करते हैं और्वाइस आपका ओलेट खराब हो सकता है यहाँ पर आपको 4 पिंस देखने को मिल रहा है जिसका यूज करके हम इसे आडियोनो के साथ कनेक्ट करेंगे एंड अगर मैं इसे हलका सा टिल्ट करूँ तो ये जो आपको थोड़ा सा सेड़र टाइप का देखने को मिल रहा है यह इसके पिक्सल्स हैं अब अगर हम इसके बैक को देखे तो यहाँ आपको एक छोटा सा रेइश्टर देखन को मिलेगा एंड इस register के position को change करके यानि कि अगर हम इस register को इन दो points से हटाके इन दो points के बीच में लगा दें तो इसका address change हो जाएगा अब हर I2C slave device के पास एक address होता है एंड अगर आपने दो same type के display को अपने project में use किया एंड उनका address change नहीं किया तो दोनों display में same data so होने लगेगा एंड इसी लिए हमें यह register provide किया गया है ताकि हम इसके address को change कर पाएं similarly अगर हम इस 128 into 32 resolution वाले module को देखे तो यहां हमें कोई भी option नहीं देखने को मिलेगा address change करने के लिए जिसका मतलब है कि हम इसके address को change नहीं कर सकते तो अब अगर हम इसके pins को देखे तो पहले के दो पिन ground and vcc है जिसे हम आर्ड उनो के ground and plus 5 volt output के साथ connect कर सकते हैं एंड इसके बाद है SCL जो की I2C clock line है एंड इसे हम आर्ड उनो के SCL यानि की आर्ड उनो के analog input pin A5 के साथ connect कर सकते हैं similarly next pin है hda जो की I2C data line है एंड इसे हम आर्ड उनो के analog input A4 के साथ connect कर सकते हैं अब अगर आप एक आर्ड उनो या nano का use कर रहे हो तो सारा connection as it is same रहेगा बट अगर आप कोई और micro controller का use कर रहे हो तो आपको simply उसके I2C files को find कर लेना है एंड बागी का connection as it is same रहेगा सो मैंने भी यहाँ पर अपने display को connect कर लिया है एंड अब हम समझते इसके required codes को सो क्यूंकि हमारा Arduino I2C communication protocol का use करके OLED के साथ communicate करने वाला है सो मैं सबसे पहले यहाँ पर wire.h header file को include करूंगा अब मैं next के दो header files को include करूंगा जिसमें से पहला एड़फरूट-gfx.h जिसका यूज करके हम अपने display में shapes, patterns जैसे चीज़ों को draw कर सकते हैं अब दूसरा है एड़फरूट-ssd1306.h जो हमारे OLED में लगे driver chip को handle करता है अब इन दो header files को use करने के लिए हमें दो libraries को install करना होगा इसके लिए हमें simply tools पर जाना है and manage libraries पर click करना है जिससे एक new window open हो जाएगा अब यहाँ search वाले section में जाने के बाद आपको simply लिखना add up root gfx and search करना है and आपको as it is यह वाला library install करना है मेरे में यह पहले से installed है बट आपको यहाँ पर install को option मिल जाएगा similarly इसे install करने के बाद आपको again search वाले section पर जाना है and लिखना है add up root sht1306 and इसे भी install कर लेना है and अब आप ready है इन दोनों header files को use करने के लिए so हमने अपने code में तीनों header files को include कर लिया है and अब हमें अपने screen के width and height को mention करना होगा so क्योंकि मैं पहले बड़े वाले display को use करने वाला हूँ so मैं screen width को 128 and height को 64 set कर दूँगा and अब हम एक display object को create करना होगा जिसका use करके हम data को display में so करेंगे so इसके लिए मैं simply लिखूँँगा add up root underscore sht1306 and फिर एक space देने के बाद हमें लिखना है display and यहाँ सबसे पहले हमें अपने screen के width को डालना होगा और इसके बाद हमें अपने screen के height को डालना होगा and अब हमें लिखना है end operator wire क्योंकि हम I2C का use करने वाले है and finally हमें comma देने के बाद यहाँ Arduino के उस pin का number देना है next हम word setup के अंदर serial monitor को initialize करने के बाद एक message print कर देंगे कि अब हम display को initialize करने वाले है and अब हम अपने display को भी initialize कर देना है so इसके लिए मैं simply लिखूंगा while and brackets के अंदर not display.begin ssd1306 underscore switch के vcc and फिर comma देने के बाद आपको यहाँ पर display का I2C address डालना है तो मैं simply 0x3c डाल दूँगा and bracket बंद करके semicolon लगा दूँगा अब यहाँ पर आप लोग सोचते होंगे कि हमें अपने display का address कैसे पता चलेगा तो आप जब display को purchase करते हो तब अगर उसके documents में उसका address mention किया रहता है तब तो आपको कोई problem नहीं होगा but in case अगर आपको address नहीं मिलता and आप एक I2C display को use कर रहे हो तो आप simply इस code को अपने Arduino में upload करके अपने I2C device के address को पता कर सकते हो मैंने code को नीचे description में provide कर दिया है आप चाहे तो वहाँ से जाके इसे copy कर सकते है so इसके लिए आपको यह code अपने Arduino में upload करना है and अपने display को manager से बताया वैसे अपने Arduino से connect कर देना है and code run होते ही आपको serial monitor को open करना है and आप देख सकते हैं यह जो address so हो रहा है यही हमारे display का address है so code में वापस आते हुए हमने while के condition में not display.begin का use किया था बस यह serial monitor के जगा display में हुए changes को so करता है and मैंने इसका use इसलिए किया है ताकि हमारा display properly active हो जाए इससे पहले कि हम उसमें कोई data print करें अब मैं यहाँ 2 second का एक delay दे दूँँगा ताकि हमारे display को थोड़ा सा time मिल जाए और इसके बाद मैं display.clear display command का use करूँगा जो display में printed सब कुछ erase कर देता है and finally मैं serial monitor पे एक message प्रिंट कर दूँगा कि हमारा display अब ready है इसके बाद मैं void loop को open करके खाली ही छोड़ दूँगा and अब हम इस code को upload करके देखेंगे कि क्या होता है तो आप देख सकते है code run हो रहा है and हमें ये add up root का symbol देखने को मिल रहा है जिसका मतलब है कि हमारा display properly काम कर रहा है and साथ ही साथ हमें serial monitor पे ये message भी देखने को मिल रहा है अब कुछ लोगों यहाँ पर doubt होगा कि हमने code में display.clear display का use किया था जिसके कारण 2 second के बाद display में so होने वाला सब कुछ रेज हो जाना चाहिए बट फिर भी हमें ये add up root so क्यों हो रहा है तो जहां तक मुझे लगता है ये command all data को तभी remove करता है जब कोई नया data print होने के लिए available हो और example मैंने code को change कर दिया है अब 2 second के बाद यहां display से add up root remove होके देसी रोबो सो होना चाहिए मैं इस command को line by line explain करूँगा बट पहले हम देख लेते हैं कि हम जो सोच रहे हैं वो सही है या नहीं तो मैंने code को upload कर दिया है अब देख सकते हैं हमें पहले add up root देखने को मिल रहा है अब यह constantly देसी रोबो सो कर रहा है यानि कि यह command old data को तभी remove करता है जब नया data available हो अब तक हमने देख लिए कि display को Arduino के साथ connect and properly initialize कैसे करते हैं अब हम देखते हैं कि कैसे हम इसमें message को print कर सकते हैं तो हमने code को यहाँ पर छोड़ा था and अब हम सीवे void loop में चले जाएंगे मैं सबसे पहले फिर एक बार display.clear display का use करूँगा display को clear करने के लिए and इसके बाद मैं text के size को set करूँगा इसके लिए मैं simply लिखूँगा display.settextsize and यहाँ आप 1 से लेके 8 तक के values यूज़ कर सकते हैं तो मैं simply 2 डाल दूँगा बट आप अलग-अलग values को डाल के try कर सकते हैं next हम अपने text के color को set करना पड़ेगा इसके लिए मैं simply लिखूँगा display.settextcolor and यहाँ मैं white लिख दूँगा अब आप चाहे किसी भी color का OLED display यूज़ कर रहे हो आप simply white डाल सकते हो जिससे आपका display फुरी उसके default color में output तो करने लगेगा next हमें text के location को mention करना होगा इसके लिए मैं simply लिखूँगा display.set cursor and यहाँ मैं 0,10 डाल दूँगा जिसका मतलब है horizontally 0th pixel से and vertically 10th pixel से हमारा text print होना शुरू होगा finally मैं display.print का use करके अपने message को print कर दूँगा आप अपने according यहाँ कुछ भी डाल सकते हैं इसके बाद मैं again display.display का use करूँगा ताकि हमारा display नए डाटा से अपडेट हो जाए तो हमारा code ready है and मैं इस simply upload कर दूँगा and आप देख सकते हैं हमें message so होने लगा है so यह तो था normal text का example but हम इसी text को अलग लगता ही किसे कैसे सो कर सकते है for example मैंने आपको वीडियो को starting में जैसा दिखाया था so इसके लिए मैं यहाँ पर display.display के बाद एक और command का use करूँगा so इसके लिए मैं simply लिखूँगा display.startscroll right and bracket के अंदर मैं कुछ ऐसा लिख दूँगा and semicolon लगा दूँगा and इसके बाद मैं एक 5 second का delay दे दूँगा फिर उसके बाद मैं लिखूँगा display.stopscroll जिससे यह text वापस normal हो जाएगा and मैं फिर से 5 second का delay दे दूँगा so code ready है and चलिए से upload करके देखते हैं कि क्या होता है so हमारा code upload हो गया है and आप देख सकते हैं हमारा जो text है वो पहले move कर रहा है and 5 second के बाद इसने move करना बंद कर दिया है so I hope सबको idea हो गया होगा कि इन OLED display में data को so कैसे करते हैं and आप चाहे तो किसी sensor के data को जैसे की temperature, humidity जैसे चीज़ों को इन display में so कर सकते हैं अब अगर हम इस बड़े वाले display के जगा छोटे वाले का use करें तो हमें simply code में display के height को change करना होगा so मैं इसे भी upload करके दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हैं कैसे यह as it is same काम कर रहा है so इने चूर के और भी कही तरह के text animations available है मैंने नीचे description में अपने block का link दे दिया है आप चाहे तो वहां से उन्हें चेक कर सकते हैं अब हम देखते हैं कैसे हम कुछ shapes को display कर सकते हैं so सबसे पहले हम एक pixel को print करके शुरू करेंगे तो void setup तक का code बिल्कुल same है जैसा हमने पहले किया था and मैं सिधे void look में जाऊंगा and सबसे पहले display को clear करने का command लिखूँगा इसके बाद मैं simply लिखूँगा display.drop pixel and bracket के अंदर सबसे पहले हमें horizontal pixel का location देना है तो मैं simply 10 डाल देता हूँ and इसके बाद हमें vertical pixel का location देना है so मैं इसमें भी 10 डाल दूँँगा and finally हमें color को mention करना है so मैं simply white डाल देता हूँ इसके बाद मैं simply display.display का use करके display को update कर दूँगा so code run हो रहा है and यह जो आपको एक blue dot देखने को मिल रहा है यही हमारे display का एक single pixel है जो top से vertically and horizontally 10th position के located है next हम एक circle को draw करते है so इसके लिए मैं simply display.draw pixel को remove करता हूँ and यहां लिखता हूँ display.draw circle and यहां सबसे पहले हम अपने circle के center को mention करना है तो मैं simply 64,32 डाल दूँगा जिसका मतलब है हमारे circle का center display के बीचो बीच होगा इसके बाद हमें circle का radius देना है तो मैं simply 10 डाल दूँगा and finally मैं color में white डाल दूँगा so code run हो रहा है and हमें display पर यह circle देखने को मिल रहा है अब again इसके अलाव और भी धिर सारे commands है different different shapes ड्रॉप करने के लिए जिसका link आपको नीचे description में मिल जायेगा and finally अब हम देखते हैं कि कैसे हम अपने OLED डिस्पले में एक image को show कर सकते हैं तो पहले हम image को ready कैसे करना है वो देख लेते हैं and फिर हम code वाले section को देखेंगे तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक image को select कर लेना है for example मैं इस image को use करने वाला हूँ and अब आपको किसी image editing tool का use करना होगा इसे edit करने के लिए and अगर आप एक windows pc पे है and इससे हमारे image का resolution काफी down हो जाएगा जैसा कि आप देख सकते हैं finally आपको इस image को monochrome bitmap के format में save कर लेना है तो मैं भी इसे save कर लेता हूँ and आप देख सकते हैं कि ये जो image है ये dark black and white में convert हो गया है आप चाहे तो अपने image को convert करने से पहले थोड़ा और edit भी कर सकते हैं better look के लिए जैसे कि मैंने अपने image के साथ किया है and finally अब आपको किसी भी तरह का image to see array converter tool का use करके image को bitmap में convert कर लेना है so मैं यहाँ इस online tool का use करने वाला हूँ save कर देना है क्यूंकि हम इसे अपने code में use करने वाले है so हमने अपने image को bitmap में convert कर लिया है and अब हम देखते हैं इसके code को तो इसके लिए सबसे पहले हमें यहाँ display object create करने के बाद एक character array create करना होगा so मैं इसे simply create कर लूँगा and हमने यहाँ program keyword का use किया है जिससे हमारे image का bitmap सीधे Arduino के flash memory में store हो जाएगा so अभी के लिए मैं इसे खाली ही छोड़ देता हूँ क्यूंकि हम इसे end में fill करेंगे next में word setup में as it is display को insulize होने दूँगा and यहाँ से हम अपने आगे के code को लिखेंगे so bitmap को so करने के लिए मैं simply लिखूंगा display.drop bitmap and अब आपको यहाँ पर अपने image का starting coordinate देना है so मैं simply 0,0 डाल दूँगा इसके बाद हमें उस array का नाम देना है जिसमें हमने bitmap को store किया था तो मैं simply card डाल दूँगा क्योंकि आगे हम उसी में अपनो bitmap को store करने वाले है इसके बाद हमें अपने image के resolution को mention करना है so मैं simply 1,0,0,0 डाल दूँगा and finally हमें rotation डालना है so मैं simply 1 डाल दूँगा and semicolon लगा दूँगा finally मैं display.display का use करूँगा ताकि image so होने लगे so हमारा code लगबग ready है and अब हमें बस अपने bitmap को array में डालना है so इसके लिए आपको वो file open करना है जिसमें हमने अपने bitmap को store किया था and आपको यहाँ इस array के अंदर के data को copy करना है and हमारे code में आके अपने array के अंदर paste कर देना है so हमारा code ready है चलिए देखते हैं इसे run करने पर क्या होता है so हमारा code run हो रहा है and आप देख सकते हैं किस तरह से हमारा image इस display में सो हो रहा है मैंने सभी codes का link नीचे description में दे दिया है आप चाहे तो वहाँ जाकर उन्हें चेक कर सकते हैं so आशा करता हूँ आप लोग कि यह वीडियो अच्छे लगाऊँ और आपने कुछ नहीं कुछ नहीं जरूर सिखा होगा so अगर वीडियो अच्छे लगा तो इसे like कर और चैनल कर तो subscribe कूँ कि मैं इस चर्मिन कुछ ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ